ओम शांति। आज आपका 122वें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें एक पावरफुल तरीका, एक बहुत ही शक्तिशाली तरीका बताते हैं, जिससे कि हम अपने अंदर की कमजोरियों को, कमियों को, जिसको परमात्मा कहते हैं वायरस कहें या कीटाणु कहें एक लैंग्वेज में, मन के कीटाणु या मन के वायरस, उनको कैसे हटाएँ। तो परमात्मा हमें आज योग और ज्ञान दोनों, ज्ञान और योग दोनों के बैलेंस के बारे में याद दिलाते हैं। तो बाबा कहते हैं आज देखें, ज्ञान योग की पावरफुल किरणों द्वारा, ज्ञान भी और योग भी, सिर्फ ज्ञान होने से ही नहीं परिवर्तन होता, क्योंकि ज्ञान होने का भी कभी-कभी अहंकार आ जाता है। तो ज्ञान और योग की पावरफुल किरणों द्वारा पुराने संस्कार रूपी कीटाणुओं को भस्म करने वाले, तो परमात्मा ने क्या बताया, जो हमारे संस्कार हैं, पुराने संस्कार हैं, अपवित्र संस्कार हैं, क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत जैसे संस्कार जो हमारे हैं, उनको कीटाणु कहा है परमात्मा ने आज, को भस्म करने वाले मास्टर ज्ञान सूर्य भव। मैं आत्मा मास्टर ज्ञान सूर्य, परमात्मा ज्ञान सूर्य, वो वाला सूर्य नहीं, परमात्मा है ज्ञान सूर्य। तो हम अभी तक अंजलि देते आए हैं सूर्य देवता को, लेकिन परमात्मा कहते हैं सच्चा सच्चा देवता बनाने वाला तो मैं स्वयं परमपिता परमात्मा हूँ, जो कि सच्चा सच्चा ज्ञान देने वाला सूर्य। बोलते हैं ज्ञान प्रकाश है, तो परमात्मा ही जो ज्ञान के सागर है वही प्रकाश है, तो परमात्मा ही ज्ञान सूर्य है। और हम भूल के कारण हम उस जो भौतिक सूर्य की पूजा करते आए हैं अभी तक, तो परमात्मा कह रहे हैं सच्चे सूर्य को पहचानो। तो अब मास्टर ज्ञान सूर्य भव, इसको विस्तार में लेके चलें। <clears throat> कैसी भी पतित वातावरण को बदलने के लिए, पतित वातावरण मतलब कि आप जिस घर में रह रहे हैं या जिस ऑफिस में जाते हैं काम करने या जहाँ बिजनेस करते हैं, वहाँ का वातावरण, वहाँ की सोच अगर बिल्कुल ही अपवित्र है, लोगों की आपस में घृणा है, नफरत है, आपस में क्रोध है, आपस में संबंध अच्छे नहीं है, तो उसको कहते हैं पतित वातावरण। तो कैसे भी पतित वातावरण को बदलने के लिए अथवा पुराने संस्कारों रूपी कीटाणुओं को, जो हमारे संस्कार मीन्स हमारी जो हैबिट्स हैं, जो आदतें हैं, जो गंदी आदतें हैं, उनको रूपी कीटाणुओं को भस्म करने के लिए यही स्मृति रहे। भगवान हमें बताते हैं क्या स्मृति रहे कि मैं मास्टर ज्ञान सूर्य हूँ। परमात्मा ज्ञान सूर्य, तो मैं उनका बच्चा आत्मा क्या बन गई, मास्टर ज्ञान सूर्य। तो ज्ञान तो है, सूर्य का कर्तव्य है रोशनी देना, है ना, और किचड़े को खत्म करना। तभी हम क्या करते हैं, वास्तु के हिसाब से हम अपने कमरे को भी उस जगह पे, उस दिशा में हम बनाते हैं सोने वाले बेडरूम को, जहां पर आपकी सूर्य की किरणें आए, ताकि हमारे जो बैक्टीरिया या वायरस है वो सारे क्या हो, ख़त्म हो जाएँ। और दिन भर भी हम कहते हैं कि आपको विटामिन डी लेने के लिए और अपने वायरस और बैक्टीरिया ख़त्म करने के लिए धूप में बैठना बहुत ज़रूरी भी होता है। तो परमात्मा कहते हैं कि सूर्य का कर्तव्य है रोशनी देना और कपड़े और किचड़े को ख़त्म करना। तो सारा जो किचड़ा है वो ख़त्म हो जाता है। हम जैसे अभी कोविड के टाइम पे अंदर के अंदर ही बैठे हुए हैं, घर के अंदर, तो आप सोचे कोविड तो एक बीमारी होगी, लेकिन और कितनी सारी बीमारियाँ बढ़ेंगी अगर आप सूर्य की किरणें नहीं लेंगे जाकर के बाहर। तो ज्ञान योग की शक्ति, जो हमें ज्ञान और योग की शक्ति मिली है, वह श्रेष्ठ चलन जो हमें कैरेक्टर परमात्मा ने जो सिखाया, संस्कार सिखाया, उठने बैठने खाने पीने का, तो वो भी ज़रूरी है। श्रेष्ठ चलन द्वारा यही कर्तव्य करते रहो, ज्ञान भी और योग भी। योग मतलब परमात्मा की याद क्यों ज़रूरी है उसको देखते हैं अभी हम। तो बाबा कहते हैं यदि पावर कम है तो ज्ञान सिर्फ रोशनी देगा। अगर आपको पावर कम लगती है आपके अंदर कि आप किसी चीज़ को परिवर्तन नहीं कर पा रहे हो, आपकी एक बुरी आदत है उसको परिवर्तन नहीं कर पा रहे हो, तो बाबा कहते हैं कि ठीक है, ज्ञान तो मिल गया आपको, आपने मुरली पढ़ ली, आपको लगे कि हाँ मुरली पढ़ ली, मेरे अंदर शक्ति आ गई। परमात्मा कहते हैं देखें कि यदि पावर कम है तो ज्ञान सिर्फ रोशनी देगा, परंतु पुराने संस्कार रूपी कीटाणु खत्म नहीं होंगे। ज्ञान है, कई सालों से हम चल रहे हैं, सात आठ साल हो चुके हैं मुरलियां सुनते सुनते, लेकिन परिवर्तन क्यों नहीं आ रहा हमारे अंदर? ज्ञान है क्या सही है क्या गलत है, ईर्ष्या करना गलत है, औरों की बुराइयां देखना गलत है, औरों की बुराइयां फैलाना गलत है, है ना। तो ये सब कुछ तो पता है हमें, लेकिन परमात्मा कहते हैं कीटाणु खत्म नहीं होंगे। क्यों? इसलिए पहले योग तपस्या द्वारा पावरफुल बनो। अगर हम योग अग्नि को बढ़ाते नहीं है तो क्या होता है, हम और इंसानों से प्रेम या सुख खोजना शुरू करते हैं। सोचते हैं कि और इंसान से जब प्रेम सुख मिलेगा तो मैं अपने आप को परिवर्तन कर लूंगा या कर लूंगी। लेकिन परमात्मा कहते हैं वो तो क्या होता है, अल्पकाल का सुख मिलता है या अल्पकाल का प्रेम मिलता है आपको, तो आप कुछ समय के लिए अपने आप को परिवर्तन कर भी लेते हो उस इंसान के लिए, लेकिन जब वो इंसान प्रेम सुख छीन लेता है आपसे और देना बंद कर देता है, तब आप क्या करोगे? तभी परमात्मा कहते हैं याद सिर्फ मेरी रहे। और याद मतलब क्या है? परमात्मा से योग लगाना मतलब मैं सिर्फ परमात्मा से ही प्रेम सुख आनंद खींचूं अपने अंदर। तो जब हम मेडिटेशन में बैठते हैं परमात्मा की, तो मैं आत्मा सुख शांति प्रेम अनुभव करती हूँ परमात्मा से, और फिर मुझे किसी इंसान या किसी व्यक्ति से उस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना किसी की रिस्पेक्ट की ज़रूरत पड़ती है, ना किसी से कुछ लेना देना होता है, जिससे कि मैं क्या करूँ कि उनसे ये मिले तो मैं चेंज करूँ, आप मुझे प्रेम दो तो मैं चेंज करूँ, आप मुझे सुख दो तो मैं चेंज करूँ, वो ख़त्म हो जाता है, जिसको हम कहते हैं चक्रव्यूह। तो परमात्मा कहते हैं उस चक्रव्यूह से हटो, उस बंधन से हटो और मेरी याद में बैठो, ताकि तुम्हें किसी पर भी निर्भर ना करना पड़े अपने आप को परिवर्तन करने के लिए। तुम मेरी याद में बैठो तो मैं तुम्हें प्रेम दूं, सुख दूं, शांति दूं, खुशी दूं।
और तुम्हें लेना आना चाहिए। तो सिर्फ़ ज्ञान होने से राइट रॉन्ग क्या है? नहीं। दुनिया में शास्त्रों का तो ज्ञान बहुत लोगों को है, लेकिन अपने आप को परिवर्तन क्यों नहीं कर पा रहे हैं? कई हज़ारों सालों से शास्त्र, मंदिर आदि सब कुछ है, लेकिन क्यों नहीं परिवर्तन कर पा रहे हैं? क्योंकि परम पिता परमात्मा से योग लगाने की विधि नहीं आती। और पहली बात तो स्वयं को भी नहीं पहचानते कि मैं एक आत्मा हूँ, और परमात्मा के सच्चे स्वरूप को भी नहीं पहचानते कि परमात्मा का स्वरूप क्या है। ज़्यादा से ज़्यादा मनुष्यों ने तो देहधारियों को परमात्मा समझ कर रखा है और देहधारियों को ही भगवान का अवतार कहने के कारण उनका जो योग है, उनका जो कनेक्शन है आत्मा और परमात्मा का, वो टूट चुका है क्योंकि वो पाँच तत्वों के शरीर के साथ जुड़ चुका है, जिस कारण से आत्मा के अंदर शक्ति नहीं रहती। ज्ञान ज़रूर रहता है, रावण के अंदर भी ज्ञान था, अहंकार बहुत था सारे शास्त्रों का, लेकिन रावण के अंदर शक्ति नहीं थी कि वो अपने पुराने बुरे संस्कारों को परिवर्तन कर पाए। तो अहंकार था, घृणा थी, ईर्ष्या थी, क्रोध था, सब कुछ था। तो हमें वो ज्ञानी रावण नहीं बनना है, हमें परमात्मा से योग लगा करके, उनकी याद में बैठ करके, उनसे प्रेम, सुख, शांति लेकर के अपने अंदर परिवर्तन लाने हैं। तो आज का ये वरदान बहुत ही ज़रूरी। आप इस वरदान को फिर से एक बार सुनिएगा, सोचिएगा इसके बारे में, है ना? और इसके द्वारा, तपस्या के द्वारा आप पावरफुल बनिएगा। आज का ये वरदान, आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, ओम शांति।